हेलो दोस्तों तो आज हम बात करने वाले हैं चलो फिर बिना इंट्रम टाइविंग आज की वीडियो तो पहली चीज़ आपको कुछ चीज़े समझनी चाहिए कि आईएस ऑफिसर बनने के लिए आपको कोई यूपिसी एक्जाम देना होता है जिसको क्रैक करने के बाद आपको आगे गिप्स प्रॉसेस पता होनी चाहिए जिसके बाद आप एक आईएस ऑफिसर बनते हो लेकिन ये एक्जाम आप अभी नहीं दे सकते हैं अभी आप क्लास नाइन्थ में हो ये एक्जाम आप आफ्टर ग्रेजुशन दोगे तो अभी आपके पास बहुत सारा टाइम है अभी आप क्लास नाइन्थ में हो ये क्लास एर्थ जिस भी क्लास में हो तो आपके लिए approximately 7 to 8 years अराम से हैं तो आपको अभी काफी टाइम है उसके बाद ही आप अपना फर्स्ट अटेंप्ट देंगे बट कुछ चीज़े ऐसी हैं जो आप अभी से कर सकते हो अगर आपका अभी से ड्रीम है कि आपको एक IS आफिसर बनना है तो कुछ चीज़े ऐसी हैं जो आप अभी से कर सकते हो जिससे आपको आगे help मिले और आप अपना goal अचीव कर पाओ तो उसके बारे हम बात करते हैं कि आप अभी से क्या क्या कर सकते हो तो अभी आपको उस environment में जाना होगा कि आप एक IS आफिसर बनना चाहते हो आपके आस पास का environment पी वेसी होने चाहिए तो आप अच्छे दोस्तों में रहो study environment में रहो ताकि आप अपने goal के towards stick रह सको आप कर सकते हो ताकि आपकी ये reading skills अच्छी हो और उसके साथ सथ आप writing skills पर फोकस कर सकते हो क्योंकि आपको बहुत काम आएगी आपके चलके writing skills तो अपना school work complete करो लिख लेकर practice करो ताकि आपकी writing skills भी अच्छी रहें उसके साथ सथ आपको मैं suggest करूँगा कि आप थोड़ी motivational movies दे आपको पूरा करना है अच्छे से करना है कोशिश करो कि आप class 9 में अच्छा perform कर पाओ अच्छे marks लाओ class में top करो क्योंकि अगर आप ये small steps अभी से लोगे आप अभी class 9 को अच्छे से करोगे ये small step आपकी आगे की journey में आपको काफी help करेगा अभी से चोटा goal बनाओ कि साथ साथ मैं आपको suggest करूंगा कि आप अपनी general knowledge पर focus की लिए आप उसको strong कर सकते हैं आप history geography इनके बारे में पर सकते हैं extra books आप खरी सकते हैं market से ताकि आपकी जी के अच्छी रहे या फिर आप internet पर पर सकते हैं इनके बारे में अपनी जी को करने के लिए अगर आप ऐसा क करने से और आप एक step आगे जाओगे अपनी IS preparation के लिए उसके साथ साथ आप जितनी भी great personalities हैं उनकी biographies read कर सकते हो उनके बारे में पर सकते हो जैसे कि Swami Vivekanand, Dr. Abdul Kalam, Mahatma Gandhi and जितनी भी great personalities हैं उनके बारे में पर सकते हो ताकि आपको उनसे motivation मिले और आप knowledge gain हो उसके बाद जब आप 12th pass out हो जाओगे आप 19 years के होगे तब आप इस preparation को अच्छे से start कर सकते हो और आप अब main IS preparation में enter करोगे लेकिन अभी के लिए आप जिस भी class में हो class 6, 7, 8, 9 आपको ये सब चीजे करनी चाहिए जो आपको मैंने suggest करी हैं इन सब को अगर आप करते हो तो आपको definitely benefit मिलने सब्सक्राइब कर देना अगर आपको इसके बारे में और भी जानना है तो आप मुझे कामेंट कर सकते हैं ताकि मैं इस पर वीडियो बना पाऊं तो मिलते आप से अलली वीडियो में तब तक के लिए all the best thanks for the watching and peace